हेलो स्टूडेंट्स, new NCERT से exercise 2.4 करेंगे। ये एक्सरसाइज जो है डेसिमल के मल्टीप्लिकेशन के ऊपर बेस्ड है। टोटल इसके अंदर फाइव क्वेश्चंस है, सारे के सारे क्वेश्चंस इसी वीडियो में हम कवर करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है फाइंड। यहाँ पे एक डेसिमल नंबर है और एक होल नंबर है, इनका मल्टीप्लिकेशन करना है। तो मल्टीप्लिकेशन बिल्कुल सेम हम उसी तरह से करते हैं जैसे जनरल नंबर्स की मल्टीप्लाई करते हैं, बस क्योंकि डेसिमल का नंबर होता है तो इसमें आंसर हमें डेसिमल लग जाता है। फर्स्ट पार्ट को देखिए, यहाँ 0.2 को 6 से मल्टीप्लाई करना है, तो थोड़ी देर के लिए आप इस डेसिमल को इग्नोर कर दीजिए, तो आपको ये दिखाई देगा 2 इंटू में 6, तो 2 सिक्स are होता है 12, तो आंसर इसका आया 12। अब इसमें डेसिमल लगाने का तरीका समझ लीजिए। यहाँ डेसिमल के राइट में एक डिजिट है और यहाँ पे तो कहीं डेसिमल है ही नहीं, यानी टोटल डेसिमल के राइट में एक डिजिट है, तो आपको आंसर में भी पीछे से एक डिजिट छोड़कर डेसिमल लगाना है। तो यहाँ पीछे से एक डिजिट छोड़ेंगे तो यहाँ डेसिमल लग जाएगा। ये डेसिमल लगाने का तरीका होता है। नेक्स्ट पार्ट देखिए, एट इंटू में 4.6, इसके डेसिमल को अगर हम इग्नोर कर दे तो ये 46 है और इसको हम 8 से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट सिक्स are forty eight का एट और ये फोर हो गया, और एट फोर ज़ार थर्टी टू, थर्टी टू में फोर जोड़ दें तो ये थर्टी सिक्स हो गया, यानी थ्री सिक्स एट, तो नंबर तो आएगा थ्री सिक्स एट। अब डेसिमल लगाना है तो यहाँ डेसिमल के राइट में एक डिजिट है, तो हमें आंसर में भी डेसिमल के राइट में एक डिजिट छोड़नी है, तो पीछे से एक डिजिट छोड़कर यहाँ डेसिमल लगा देंगे। थर्ड पार्ट देखिए, 2.71 इंटू में 5, डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये 271 है, इसको 5 से मल्टीप्लाई करना है। फाइव वन ज़ार फाइव हो गया, फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव का फाइव हो गया और यहाँ पे थ्री हो गया, फाइव टू ज़ार टेन, इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, तो वन थ्री फाइव फाइव ये तो आएगा नंबर। अब डेसिमल लगाने के लिए यहाँ डेसिमल के राइट में दो डिजिट है, तो हमें पीछे से आंसर में दो डिजिट छोड़कर डेसिमल लगाना है। 13.55 इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट पार्ट देखिए, 20.1 इंटू में 4, तो डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये 201 है, इसको मल्टीप्लाई 4 से करना है, फोर वन ज़ार फोर हो गया, फोर जीरो ज़ार जीरो और फोर टू ज़ार एट हो गया, तो एट जीरो और फोर ये तो नंबर आ गया। अब यहाँ डेसिमल के राइट में एक ही डिजिट है, तो पीछे से एक डिजिट छोड़कर हम यहाँ डेसिमल लगा देंगे, आंसर आ जाएगा 80.4। नेक्स्ट पार्ट देखिए, 0.05 इंटू में 7, यहाँ डेसिमल को अगर इग्नोर कर दे तो ये सिर्फ आपको 5 दिखाई देगा और यहाँ पे 7 है, तो फाइव सेवन ज़ार हो गया 35। अब यहाँ डेसिमल लगाने के लिए हम देखते हैं कि डेसिमल के राइट में यहाँ पर दो डिजिट्स हैं, एक तो ये 0 है और एक ये 5 है, दो हो गए ना, तो पीछे से दो डिजिट छोड़कर डेसिमल लगेगा, एक डिजिट 5 हो गया, एक डिजिट 3 हो गया, यानी यहाँ पे डेसिमल लगेगा। और डेसिमल से इधर अगर कुछ भी नहीं है तो अपने पास से हम इसको ढकने के लिए यहाँ पे ज़ीरो लगा देते हैं, कभी डेसिमल को अकेला नहीं छोड़ते हैं यहाँ पे, तो 0.35 इसका आंसर आ गया।
नेक्स्ट पार्ट देखिए 211.02 इंटू में 4 है, तो डेसिमल को इग्नोर कर दें तो ये नंबर आपको दिखाई देगा 21102 और इंटू में ये 4 हो गया। 4 से इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फोर टू ज़ार एट हो गया, फोर ज़ीरो ज़ार ज़ीरो हो गया, फोर वन ज़ार फोर, फोर वन ज़ार फोर और फोर टू ज़ार एट हो गया, एट फोर फोर ज़ीरो एट। तो ये नंबर आएगा एट फोर फोर ज़ीरो और एट। अब डेसिमल लगाना है तो यहाँ डेसिमल के बाद दो डिजिट्स हैं तो हम यहाँ पीछे से दो डिजिट छोड़कर डेसिमल यहाँ लगा देंगे, eight double four point zero eight इसका आंसर आ गया। लास्ट पार्ट देखिए टू इंटू में जीरो पॉइंट एट सिक्स, तो यहाँ डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये एटी सिक्स दिखाई देगा आपको। इसको टू से मल्टीप्लाई करना है तो टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व का टू और ये वन हो गया, एट टू ज़ार सिक्सटीन, सिक्सटीन में वन जोड़ दिया तो सेवनटीन आ गया, तो वन हंड्रेड सेवेंटी टू तो नंबर आ गया। अब डेसिमल के बाद यहाँ पर दो डिजिट्स हैं तो हमें यहाँ पीछे से दो डिजिट छोड़कर डेसिमल लगाना है, वन पॉइंट सेवन टू, ये इसका आंसर हो गया। ये क्वेश्चन वन था। इसके बाद करते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में बोला है find the area of rectangle whose length is 5.7 centimetre and breadth is 3 centimetre. एक रेक्टेंगल है, उसकी लेंथ दे रखी है 5.7 सेंटीमीटर और उसकी ब्रेड्थ यानी कि चौड़ाई ये दे रखी है 3 सेंटीमीटर। इसका हमने एरिया फाइंड करना है। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल होता है लेंथ इनटू में ब्रेड्थ। पहले तो हम फॉर्मूला ही लिखेंगे, area of rectangle is equal to length into में ब्रेड्थ। अब लेंथ की जगह हमें लिखना है 5.7 सेंटीमीटर और ब्रेड्थ की जगह पे लिखना है 3 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे नंबर है 5.7 इंटू में 3, पॉइंट को थोड़ी देर के लिए इग्नोर कर दें तो ये 57 हो गया और इंटू में करेंगे 3, तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन का 1 और यहाँ पे 2 कैरी आ गया और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, सिक्सटीन सेवनटीन, ये सेवनटीन आ गया, यानी 1 सेवन वन। अब डेसिमल है तो डेसिमल भी लगाना पड़ेगा। यहाँ डेसिमल के बाद एक डिजिट है तो यहाँ पीछे से एक डिजिट छोड़कर हम यहाँ डेसिमल लगा देंगे। ये तो नंबर आ गया 17.1। अब ये जो सी एम और इंटू में सी एम है, ये दोनों जब मल्टीप्लाई होंगे तो सी एम की पावर 2 हो जाएगा, यानी कि सेंटीमीटर का स्क्वायर। जो एरिया होता है उसकी यूनिट में हमेशा स्क्वायर लगता है, ये आपको जरूर लगाना है वरना यहाँ पे आपके नंबर कट जाएंगे। तो ये तो था सेकंड क्वेश्चन। इसके बाद करते हैं थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन देखिए, फाइंड। यहाँ पे आपको बहुत सारे पार्ट्स दे रखे हैं, इनमें एक तो है डेसिमल नंबर और डेसिमल नंबर की मल्टीप्लाई करनी है, कहीं पर 10 से करनी है, कहीं पर 100 से करनी है और कहीं पर 1000 से करनी है। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन होता है, यहाँ पे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी होती है। अगर आपको 10 से मल्टीप्लाई करना है डेसिमल का नंबर, तो ये जो डेसिमल है ना, ये एक स्टेप राइट में शिफ्ट हो जाएगा, वन स्टेप, यानी एक डिजिट राइट में हो जाएगा।
अगर मल्टीप्लाई कर रहे हो हंड्रेड से तो फिर दो डिजिट ये राइट में मूव हो जाएगा। अगर मल्टीप्लाई कर रहे हैं वन थाउजेंड से तो थाउजेंड में क्योंकि तीन जीरो होती हैं तो जो आपका डेसिमल है वो तीन डिजिट राइट में शिफ्ट हो जाएगा। इतना सिंपल सा ये होता है। जब हम क्वेश्चन करेंगे तो आपको और प्रैक्टिस हो जाएगी। यहाँ पे लिखा हुआ है 1.3 इंटू में 10, यहाँ 10 में एक जीरो है ना, तो ये जो डेसिमल है ये एक स्टेप राइट में मूव हो जाएगा, यानी इसकी वैल्यू 10 गुना हो जाएगी। तो नंबर तो यही आएगा जो है, और ये डेसिमल यहाँ थ्री से मूव होकर थ्री के आगे लग जाएगा। यहाँ पे अभी पहले है ना, अब यहाँ लग जाएगा, तो थर्टीन ये पॉइंट हो जाएगा। अब लास्ट में जो पॉइंट होता है ना, ये लगाओ चाहे ना लगाओ वो एक ही बात है, आप इसको सिर्फ और सिर्फ थर्टीन भी लिख सकते हो। और अगर पॉइंट में लिखना है तो पॉइंट के आगे खाली नहीं छोड़ते हैं, यहाँ पे जीरो लगाते हैं, तो ये थर्टीन ही लिखा हुआ है। अगला देखिए थर्टी सिक्स पॉइंट एट इंटू में टेन, तो नंबर तो यही आएगा थ्री सिक्स एट। अभी डेसिमल यहाँ एट से पहले है तो एक डिजिट आगे चला जाएगा, तो ये यहाँ पे लग जाएगा थ्री सिक्स एट पॉइंट, और यहाँ पे हम जीरो लगा सकते हैं। और इसको प्रॉपरली अगर हम बिना डेसिमल के लिखें तो ये थ्री हंड्रेड सिक्सटी एट ही लिखा हुआ है, क्योंकि डेसिमल और उसके आगे अगर कोई जीरो लिखा हुआ है तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है। अगला देखिए one fifty three point seven into में टेन, तो अभी डेसिमल यहाँ पॉइंट सेवन, सेवन से एक, सेवन से पहले लगा हुआ है ना, तो ये डेसिमल यहाँ से मूव होके सेवन के बाद लग जाएगा, तो ये हो जाएगा वन फाइव थ्री और सेवन यहाँ पे डेसिमल, तो फाइनली यही आंसर आएगा। अगला देखिए one sixty eight point zero seven into में टेन, तो नंबर तो आएगा one six eight zero seven, number पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे ये वन है, वन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आएगा। अब यहाँ डेसिमल एक स्टेप राइट मूव करना है तो ये जीरो से पहले है, तो यहाँ जीरो के बाद यहाँ आ जाएगा, ये जीरो को जंप करके यहाँ आ जाएगा, ये इसका आंसर हो गया। अगला है थर्टी वन पॉइंट वन इंटू में हंड्रेड, इसे ध्यान से देखना, नंबर यही आएगा थ्री वन वन। अब डेसिमल यहाँ इस वन से पहले है, यानी कि यहाँ पे है, इसको दो डिजिट जंप करना है, तो एक डिजिट तो ये हो गया, तो आगे तो कोई डिजिट है ही नहीं, तो डिजिट की कमी पड़ रही है ना, तो जब डिजिट कम पड़ता है तो वहां अपने पास से हम जीरो लगा लेते हैं, तो ये हो गई है दूसरी डिजिट, तो यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा, तो ये बन गया थ्री वन वन जीरो डेसिमल और ये जीरो। इसको प्रॉपर लिखना चाहें तो हम सिर्फ लिख सकते हैं थ्री वन वन जीरो, ये इसका आंसर हो गया। अगला देखिए one five six point one into में हंड्रेड, नंबर यही आएगा, पहले हम नंबर लिख लेते हैं वन फाइव सिक्स वन। अब डेसिमल दो डिजिट मूव करेगा, सिक्स के बाद है डेसिमल, तो एक डिजिट तो ये हो गया, एक की कमी पड़ रही है तो हम अपने पास से जीरो लगा लेंगे और यहाँ पे डेसिमल लगेगा, तो ये ये बन गया फिफ्टीन सिक्स सिक्स वन जीरो। इसको चाहे तो हम बिना डेसिमल के लिख सकते हैं वन फाइव सिक्स वन जीरो, ये इसका आंसर हो गया। यहाँ डेसिमल में मैं लिख के इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको ये रूल समझ में आ जाए, और फिर ये लिख के इसलिए दिखा रहा हूँ ये समझाने के लिए कि लास्ट में अगर डेसिमल लगा है और उसके आगे जीरो है तो इनकी कोई वैल्यू नहीं होती है, लगाएं चाहे ना लगाएं, हम सिर्फ ये भी लिख सकते हैं। अगला देखिए थ्री पॉइंट सिक्स टू इंटू में हंड्रेड, तो ये डेसिमल दो स्टेप मूव होकर यहाँ टू के आगे लग जाएगा, तो थ्री सिक्स टू और यहाँ पे डेसिमल, तो आंसर फाइनली थ्री सिक्सटी टू ही आ गया। अगला देखिए forty three point zero seven, यहाँ डेसिमल दो स्टेप मूव होके यहाँ सेवन के आगे लग जाएगा क्योंकि यहाँ हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इसका आंसर फोर थ्री जीरो सेवन ही आ जाएगा। आगे देखिए पॉइंट फाइव इंटू में टेन, तो ये डेसिमल जो है ना फाइव के आगे लग जाएगा, यानी ये बन जाएगा फाइव पॉइंट, और फाइव पॉइंट का मतलब फाइव ही हो गया। इसके बाद देखिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट इंटू में टेन, तो यहाँ ये डेसिमल ज़ीरो से पहले है, ये ज़ीरो के आगे लग जाएगा, तो ये बन जाएगा ज़ीरो पॉइंट एट। अगला हंड्रेड से है तो नंबर तो नाइन ही आएगा, इसको थोड़ा ध्यान से देखना। ये डेसिमल जो है दो स्टेप मूव करेगा राइट में, तो एक स्टेप तो है हमारे पास ये नाइन, एक की कमी पड़ रही है वो हम यहाँ पे ज़ीरो लगा लेंगे और फिर यहाँ पे डेसिमल लगेगा, तो ये हो गया नाइन्टी पॉइंट ज़ीरो। इसको सिर्फ हम नाइन्टी भी लिख सकते हैं क्योंकि ये नाइन्टी ही लिखा हुआ है। अगला देखिए ये थाउजेंड से मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ पे नंबर तो थ्री ही आएगा क्योंकि ये थ्री ही लिखा हुआ है। अब ये डेसिमल जो है ना यहाँ से तीन स्टेप राइट में मूव होगा, तो एक स्टेप तो ये ज़ीरो हो गया, यहाँ ज़ीरो से पहले डेसिमल लगा हुआ तो मैं यहाँ ज़ीरो लगा लेता हूँ, ये समझाने के लिए। एक स्टेप तो ज़ीरो हो गया, दूसरा स्टेप थ्री हो गया, तो यहाँ पे ये ज़ीरो था, ये थ्री है, और तीसरे स्टेप की कमी पड़ रही है वो हम यहाँ पर ज़ीरो लगा लेंगे। इसको भी मैं लिख ही देता हूँ आगे समझाने के लिए। तो एक दो तीन, तीन डिजिट हो गए, तो यहाँ पे डेसिमल लगेगा, डेसिमल खाली नहीं छोड़ते हैं तो हमने यहाँ पे ज़ीरो लगा दिया। तो ये थाउजेंड से मल्टीप्लाई करने पर ये डेसिमल तीन डिजिट राइट में मूव कर दिया हमने, एक दो तीन और यहाँ डेसिमल लगा दिया। अब इसे जब आप गौर से देखोगे तो ये सिंपल थर्टी ही लिखा हुआ है, इससे पहले ये जो ज़ीरो है इसका कोई महत्व नहीं है लिखने का, और पॉइंट के बाद ज़ीरो है तो ये मैंने बता ही दिया आपको यहाँ भी कि कोई लिखने की ज़रूरत नहीं होती है, तो ये सिंपल थर्टी ही लिखा हुआ है। तो ये बहुत प्रैक्टिस का बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये आपको आगे तक याद करना है कि जब हम किसी डेसिमल के नंबर को टेन से हंड्रेड से थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हैं तो जस्ट हमारा जो डेसिमल है ना वो उतनी ही प्लेस राइट में शिफ्ट हो जाता है जितने हमारे यहाँ वन के साथ में ज़ीरो होते हैं। ये था थर्ड क्वेश्चन। इसके बाद करते हैं फोर्थ क्वेश्चन।
फोर्थ क्वेश्चन देखिए, a two wheeler covers a distance of 55.3 kilometre in 1 litre of petrol. एक टू व्हीलर है, कोई मोटरसाइकिल या स्कूटर होगा, वो एक लीटर पेट्रोल के अंदर 55.3 किलोमीटर चलता है। तो how much distance will it cover in 10 litres of petrol. तो 10 लीटर पेट्रोल में वो जो टू व्हीलर है वो कितना डिस्टेंस कवर करेगा। अब जब हमें एक का पता होता है और हमें ज़्यादा का निकालना होता है तो हम मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ भी हम यही करेंगे, पहले हम ये लिखेंगे कि एक लीटर पेट्रोल में वो टू व्हीलर कितना चलता है और फिर हम लिखेंगे कि 10 लीटर पेट्रोल में वो कितना चलेगा। लैंग्वेज पे ध्यान देना, लैंग्वेज के बिना अगर क्वेश्चन लैंग्वेज का है तो आपको लैंग्वेज के मार्क्स मिलने हैं। तो distance covered in 1 litre petrol ये है 55.3 किलोमीटर। सेम नीचे लिखना है डिस्टेंस कवर्ड इन 1 की जगह 10 लीटर लिख देंगे हम पेट्रोल, तो ये हो जाएगा 55.3 किलोमीटर इंटू में 10, क्योंकि 10 का हमसे पूछा है ना, तो जितने का पूछा होता है उतने से ही हम मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब यहाँ 10 से मल्टीप्लाई करना बिल्कुल आसान है। लास्ट क्वेश्चन में आपने देखा था कि 10 से मल्टीप्लाई करते हैं तो डेसिमल एक स्टेप राइट में मूव हो जाता है, तो यहाँ ये 3 से पहले लगा हुआ है तो ये 3 के बाद लग जाएगा, यानी 55 और ये 3 और यहाँ डेसिमल लग जाएगा। लास्ट में लगाए या ना लगाए डेसिमल कोई ज़रूरत नहीं होती है। तो इतना किलोमीटर वो स्कूटर चलेगा 553। ये इसका आंसर हो गया। ये क्वेश्चन 4 था। इसके बाद करते हैं क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन 5 है फाइंड। यहाँ पे जो क्वेश्चंस दे रखे हैं आपको ये मल्टीप्लिकेशन के ही क्वेश्चंस है और यहाँ दोनों के दोनों नंबरों में डेसिमल लगा हुआ है, तो इनसे बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है। आप डेसिमल को इग्नोर करके इन दोनों डिजिट का पहले मल्टीप्लाई कर लिया करें और फिर लास्ट में डेसिमल लगा दिया करें। देखिए फर्स्ट पार्ट को देखिए, यहाँ अगर मैं इस डेसिमल को इग्नोर कर दूं तो ये मुझे 25 दिखाई देगा और यहाँ इस डेसिमल को इग्नोर कर दूं तो ये फिर ये 3 है, तो 25 को 3 से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो गया 75, यानी नंबर में आपको 75 दिखेगा। अब हमें डेसिमल लगाना है, तो पहले नंबर में डेसिमल के बाद एक डिजिट है और दूसरे नंबर में डेसिमल के बाद एक डिजिट है, तो, तो टोटल जो है ये दो डिजिट्स हो गई हैं। तो हमें आंसर में पीछे से दो डिजिट छोड़कर डेसिमल लगाना है, तो एक डिजिट 5 हो गई है, एक डिजिट 7 हो गई है, तो यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा और डेसिमल आगे कभी खाली नहीं छोड़ते हैं तो यहाँ पे हम 0 लगा देंगे। बस इतनी सी बात है। आगे करेंगे जब क्वेश्चन आपको और प्रैक्टिस हो जाएगी। अगला नंबर देखिए 0.1 इंटू फिफ्टी वन पॉइंट सेवन, इसका डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये 1 है, इसको डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये 517 है। यहाँ रफ में आप ऐसे नंबर की मल्टीप्लाई कर लिया करें, 517 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 517 आएगा, तो हम यहाँ नंबर लिखेंगे 517। अब डेसिमल लगाएंगे, यहाँ डेसिमल के बाद एक डिजिट, यहाँ डेसिमल के बाद एक डिजिट, टोटल हो गई है दो डिजिट, तो पीछे से दो डिजिट हम छोड़ेंगे, यहाँ डेसिमल लग जाएगा।
आंसर हो गया 5.17। अगला थर्ड पार्ट देखिए, 0.2 point two into three hundred sixteen point eight, decimal ignore कर दे तो ये 2 है, डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये है 3168, तो 3168 की 2 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। टू एट ज़ार सिक्सटीन का सिक्स और ये वन हो गया, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व और वन थर्टीन का थ्री और ये वन हो गया, टू वन ज़ार टू और ये थ्री हो गया और टू थ्री ज़ार सिक्स। तो नंबर जो आएगा मल्टीप्लाई करके वो आएगा सिक्स थ्री थ्री सिक्स। अब डेसिमल लगाते हैं, यहाँ डेसिमल के बाद एक डिजिट, यहाँ डेसिमल के बाद एक डिजिट, टोटल हो गई है दो डिजिट, तो पीछे से दो डिजिट छोड़ते हैं, ये सिक्स और ये थ्री, यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा। ये इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट पार्ट देखिए, 1.3 इंटू में 3.1, डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये 13 है, डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये 31 है। तो इन नंबरों का रफ में कर लेते हैं मल्टीप्लाई। थर्टीन वन ज़ार थर्टी वन हो गया, ये क्रॉस थर्टीन थ्री ज़ार थर्टी नाइन हो गया, ये वन नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व का टू और ये वन हो गया, यहाँ पे फोर आ गया, तो ये हो गया है फोर हंड्रेड ट्वेंटी वन। एक बार चेक कर लेता हूँ मैं, थर्टीन वन ज़ार, सॉरी ये मैंने गलत लिख दिया, थर्टीन वन ज़ार मेरे को थर्टीन लिखना था, ये दोबारा कर देते हैं। थर्टीन को थर्टी वन से मल्टीप्लाई करना है, तो थर्टीन वन ज़ार यहाँ थर्टीन लिखना है, ये क्रॉस हो गया, और थर्टीन थ्री ज़ार यहाँ थर्टी नाइन होता है, ये थ्री हो गया, नाइन और वन टेन, टेन का ज़ीरो और ये वन हो गया, थ्री वन ज़ार ये थ्री और वन फोर हो गया, फोर हंड्रेड थ्री नंबर नंबर आया है। अब डेसिमल लगाते हैं, डेसिमल के बाद एक डिजिट, डेसिमल के बाद यहाँ एक और डिजिट, तो टोटल दो डिजिट हो गई हैं। पीछे से दो डिजिट छोड़ते हैं, एक थ्री हो गया, एक जीरो हो गया, यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा, फोर पॉइंट जीरो थ्री इसका आंसर हो गया। फिफ्थ पार्ट देखिए, 0.5 इंटू में 0.05, डेसिमल इग्नोर कर दे तो ये भी 5 है, डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये भी 5 है, तो फाइव फाइव ज़ार हो गया है 25, नंबर तो 25 आएगा। अब डेसिमल देखिए, यहाँ डेसिमल के बाद एक डिजिट है, यहाँ डेसिमल के बाद एक और ये दो, यानी दो डिजिट्स हैं। टोटल अब हम इनको कर लेते हैं तो टोटल तीन डिजिट्स हो गई हैं, तो हमें आंसर में पीछे से तीन डिजिट छोड़नी है, तो एक तो फाइव होगी, दूसरा टू हो गया, तो तीसरे की कमी पड़ रही है, वो हम अपने पास से जीरो लगा लेंगे, एक दो तीन डिजिट हो गई हैं और यहाँ डेसिमल लगा देंगे। डेसिमल से पहले खाली नहीं छोड़ते हैं तो यहाँ हम जीरो लगा देंगे। ये इसका आंसर हो गया जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव। अगला पार्ट देखिए, सिक्स्थ पार्ट, 11.2 इंटू में 0.15, डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये 112 है, यहाँ डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये 15 है, तो ये 112 को 15 से मल्टीप्लाई रफ में कर लेंगे। फाइव टू ज़ा टेन का जीरो और ये वन, फाइव वन ज़ा फाइव और ये सिक्स हो गया, फाइव वन ज़ा फाइव हो गया, क्रॉस लगा दिया। 112 को वन से करेंगे तो 112 ही आ जाएगा, ये टू, ये वन और ये वन, यहाँ ज़ीरो आ गया, यहाँ पर एट आ गया, यहाँ पे सिक्स आ गया, यहाँ पे वन आ गया, तो नंबर आएगा वन सिक्स एट ज़ीरो।
अब डेसिमल के बाद एक डिजिट, डेसिमल के बाद यहाँ पे दो डिजिट है, टोटल तीन डिजिट हो गई हैं। आंसर में पीछे से तीन डिजिट छोड़ेंगे, एक दो तीन, और यहाँ डेसिमल लग जाएगा। अगला पार्ट देखिए, 1.07 इंटू में 0.02, इसका डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये नंबर दिखाई देगा आपको 107। इसका डेसिमल हटा दे तो ये सिर्फ 2 लिखा हुआ है यहाँ पे, तो इनको मल्टीप्लाई करते हैं, सेवन टू ज़ार फोर्टीन का फोर और ये वन, टू ज़ीरो ज़ार ज़ीरो और वन वन हो गया, टू वन ज़ार टू हो गया, टू हंड्रेड फोर्टीन तो है ये नंबर। अब यहाँ डेसिमल के बाद दो डिजिट है, यहाँ डेसिमल के बाद दो डिजिट है, टोटल हो गई है चार डिजिट। आंसर में चार डिजिट छोड़नी है पीछे से, तो एक दो तीन, चौथे की कमी पड़ रही है, अपने पास से जीरो लगा लेंगे और यहाँ डेसिमल, और फिर डेसिमल को खाली नहीं छोड़ते हैं तो आगे जीरो लगा देंगे। ये था इसका सेवन्थ पार्ट। इसके बाद और भी पार्ट्स हैं, अब उनको करते हैं। एट्थ पार्ट देखिए, इसमें सिर्फ जो मेहनत होती है वो आपको मल्टीप्लाई करने में लगानी होती है, डेसिमल लगाना बहुत आसान होता है। 10.05 इंटू में 1.05, डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये दिखाई देगा आपको 1005, यहाँ डेसिमल को हटा दें तो ये दिखाई देगा 105। ये नंबर्स लिखे हुए हैं, इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। अब 1005 को 5 से करेंगे तो 5025 आ जाएगा। मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ 5025 क्रॉस, फिर यहाँ पे जीरो है तो चार बार जीरो आ जाएगा, एक दो तीन चार। नेक्स्ट के लिए दो क्रॉस लगा दिए और इस 1005 को 1 से करेंगे तो यही आ जाएगा, यानी 5 1 0 2 0 और ये 1। अब इनको ऐड कर देते हैं, ये 5 हो गया, ये 2 हो गया, ये 5 हो गया, ये 5 हो गया, ये 0 हो गया और ये 1 हो गया। तो 1055 और 25 ये तो नंबर है, 1 0 5 5 2 5 ये हमारे आंसर का नंबर है। इसमें अब डेसिमल लगाना है, यहाँ डेसिमल के बाद दो डिजिट है, यहाँ डेसिमल के राइट में दो डिजिट है, टोटल हो गए हैं चार डिजिट्स। तो चार डिजिट गिन लेते हैं पीछे से, एक दो तीन चार, यहाँ पे लग जाएगा 10.5525 इसका आंसर है। अगला नाइन्थ पार्ट देखिए, इसका डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये नंबर आपको दिखाई देगा 10101। यहाँ पे ये सिर्फ वन ही लिखा हुआ है तो इसको वन से ही जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आ जाएगा। तो ये लिख देते हैं हम 10101। अब डेसिमल लगाने के लिए यहाँ डेसिमल के राइट में दो डिजिट है, यहाँ डेसिमल के राइट में दो डिजिट है, टोटल हो गए हैं चार डिजिट। आंसर में पीछे से चार डिजिट छोड़ लेते हैं, एक दो तीन चार, यहाँ डेसिमल लग जाएगा। लास्ट पार्ट देखिए, इसका डेसिमल इग्नोर कर दें तो वन तीन बार जीरो वन वन एक दो तीन और ये वन, यहाँ डेसिमल इग्नोर कर दें तो ये इलेवन है, तो इसको इलेवन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। इसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आ जाएगा one zero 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 one, फिर ये क्रॉस लगा दिया, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम यही आ जाएगा वन एक दो तीन बार जीरो और ये वन, इनको जोड़ लें तो ये one one zero zero one one.
Double one double zero double one, ये नंबर आ गया double one double zero double one. अब यहाँ डेसिमल के बाद दो, दो डिजिट है, यहाँ डेसिमल के बाद सिंगल डिजिट है, तो टोटल हो गई है तीन डिजिट। आंसर में पीछे से तीन डिजिट छोड़ लेते हैं, एक दो तीन, और यहाँ लगा दिया डेसिमल। ये इसका आंसर हो गया। ये इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन का लास्ट पार्ट था, इसके साथ ही एक्सरसाइज खत्म हो जाती है।